देखिए, UTTAR PRADESH में दो हज़ार बाईस में एक गठबंधन जो Samajwadi party के नेतृत्व में बना था, जिसका एक अभिन्न अंग हम भी रहे, उसने भारतीय जनता पार्टी के सामने सबसे बड़े पैमाने पर लड़ाई लड़ी है और उसका रिजल्ट ये रहा है कि हम यहाँ की जनता का बारह परसेंट ज़्यादा वोट लेकर के अपने साथ जोड़ पाए हैं। और उसके बाद लगातार हमने इस प्रदेश की जनता के मुद्दों को उठाया है और उनको देश की राजनीति तक ले जाने का काम किया है, सड़क से सदन तक। निसंदेह दो हज़ार के दो हज़ार चौबीस के चुनाव में भी चाहे कोई हमारा साथ छोड़ के चला भी गया हो, लेकिन इस गठबंधन का जो आधारभूत ढांचा था उसमें कोई चेंज नहीं आया है। हम आगे भी लोगों का विश्वास लेकर के यहाँ से बहुत बड़ी विजय हासिल करेंगे।
आखिरी सवाल ये था कि कितनी बड़ी भूमिका निभाने वाली है अपना दल कमेरावादी इस पूरे चुनाव में दो हज़ार चौबीस के?
दो हज़ार चौबीस के चुनाव में अपना दल राजमाता कृष्णा पटेल जी के नेतृत्व में, जैसे हम दो हज़ार बाईस में अखिलेश जी के सबसे मजबूत हैंड्स के रूप में खड़े हुए थे, अब हम अखिलेश जी के समर्थन में उनके साथ नीतीश जी का भी साथ और समर्थन लेते हुए इस पूरे इंडिया के गठबंधन को बहुत तेज़ी से UTTAR PRADESH से विजय श्री दिलाने का काम करेंगे।
mayawati को लेकर क्या कहेंगी आप, क्योंकि आज भी बयान उनका आया है, तमाम बातें उन्होंने कही है, कहा है कि लूट किया, खसोट किया और जितने पिछड़ों का है उनका दमन किया, दलितों का दमन किया कांग्रेस ने सबसे ज़्यादा, उसी के साथ आप लोग जुड़ने जा रहे हैं और PDA की बात कर रहे हैं, ये कैसे होंगी दो चीज़ें एक साथ?
देखिए, कौन पार्टी क्या कहती है बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण ये है कि हम किस आधार को लेकर चलना चाहते हैं। महत्वपूर्ण ये है कि हमारी सोच क्या है। अपना दल भारतीय राजनीति में कोई बड़ा कोई नया नाम नहीं है, बहुत बड़ा नाम है और हमने सदैव से ही दलित, पिछड़ा, शोषितों की बात की है। सड़क से लेकर सदन तक जब जब हमको मौका मिला है हमने हर मुद्दे को उठाया है। इसीलिए शायद पच्चीस साल से सत्ता के बाहर रहने के बावजूद भी आज हम लोगों की और भारतीय राजनीति में बहुत अहम पोजीशन रखते हैं। तो तमाम मुद्दों को हम आज भी उठाते रहें, आगे भी उठाते रहेंगे।